दोस्तो इंतजार की घड़ी अब हुई कम क्योंकि आज से स्टार्ट होने जा रहा है इंडियन सुपर लिग का ग्यारवा सीजन और सीजन के स्टार्टिंग मैच भी किन दोनों तीम के बीच है जो है लास्ट ताइम आयसल चैंपियन मुंबाई सिटी फुटबल क्लब एंड और ग्राउंड भी कौन सा विवेकानन्द युवा भारती किरांगन सौल्ट लेक कोलकाता हां दोस्तो ये वही स्टेडियम है जहां लास्ट ताइम मुंबाई सिटी एफसी ने सिकर्स दी थी वो भी फाइनल मैच में अपने होम फेंस के सामने मुंबाई सुपर जाइन के लिए ये एक सुनहेरा मौका है लास्ट ताइम की हार का बढ़ला लेने का गाईज मैच फुल भी वेरी इंटरेस्टिंग क्योंकि डोनों ही टीम्स आयसल में जाइन टीम्स है दोनों के पास आयसल टॉफी एन शील जेतने का बहतरीन अनुभव है गाईज डोनों टीम्स की राइवलरी 2021 से ही हम लोग डेक चुके है और 2021 में जहां शील्ड मुंबाजसीटी एपसी ने जीता तो रणास अप हुए मौसानबागान सोपगाईन वहां कप में भी मुंबाजसीटी एपसी विनर थी तो रणास अप थे मौसापगान सोपगाईन 2022 में Shield and Trophy में entry हुई Jamshedpur and Hyderabad FC की लेकिन फिर से 2022-23 सीजन में Mumbai City FC फिर से Shield winner बने और Trophy अपने नाम किया मुहनबगान सुपजाइन ने and 2024 में मुहनबगान सुपजाइन ने Shield जीता तो Trophy अपने नाम किया Mumbai City FC ने तो एक very high voltage rivalry match से ही ISL Season 11 का शुरुआत होने जा रहा है तो mark the time 7.30 p.m. today So दोस्तों we will keep eye on every update from ISL Season 11 So like, share and subscribe to the channel